Information Technology Centre को सब्सक्राइब करने के लिए ये वाला बटन दबाएं। वेलकम फ्रेंड्स, मेरे चैनल Information Technology Centre पे आपका फिर से स्वागत है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज मैं लाया हूं PPF पर संपूर्ण गूगल का बेस्ट वीडियो। आप सभी जानते हैं मैं ऐसे कई वीडियो बना चुका हूं जो गूगल के सबसे बेस्ट PPF वीडियो या और कोई स्कीम के वीडियो मैं लाता रहता हूं। और जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उन्हें पता है कि मैं जो दावा करता हूं कि गूगल का बेस्ट वीडियो, वो वास्तव में ही गूगल का सबसे बेस्ट वीडियो होता है। जिसको ये भ्रम हो वो उस वीडियो को जरूर पूरा देखे और फिर अपने कमेंट करे कि क्या ये वास्तव में गूगल का बेस्ट वीडियो है या नहीं है। ठीक है, आज का हमारा टॉपिक है पब्लिक प्रोविडेंट फंड PPF की 100% सही और संपूर्ण जानकारी। तो चलते हैं आपके सभी प्रश्नों के जवाब देने के लिए। अब इसमें खास बात, मेरे वीडियो बड़े होते हैं क्योंकि फाइनेंशियल से संबंधित आप जब आप पैसा लगा रहे हैं अपना, तो पैसा लगाएंगे तो आपको पूरी जानकारी होना जरूरी है। इसलिए मैंने इसमें कितने, इस वीडियो में मैंने कितने टॉपिक कवर किए हैं PPF पर। देखो, questions are covered in this video. 10 question तो ये हो गए, 10 क्वेश्चन, ठीक है। फिर उसके बाद 11, 12, 21, और फिर देखिए आप टोटल कितने क्वेश्चंस हैं, टोटल है 32 क्वेश्चंस को मैंने इसमें कवर किया है। कुल 32 क्वेश्चंस को मैं इसमें कवर करने जा रहा हूं, जिसके बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा। और ये है हमारा PPF का गूगल का सबसे बेस्ट वीडियो। तो चलते हैं हमारे टॉपिक पर। तो सबसे पहले हम बेसिक जानकारी देख लेते हैं जो नए लोग हैं उनके लिए भी। What is public provident fund PPF account scheme? ये PPF account स्कीम है क्या, सारा देख लेते हैं। Public provident fund PPF scheme is a long term investment option. ये PPF जो स्कीम है वो एक दीर्घकालीन इन्वेस्टमेंट प्लान है। भारत सरकार के द्वारा ये लॉन्च की गई है स्कीम, जिसमें आप दीर्घकाल के लिए अपना पैसा जमा कर सकते हो, लॉन्ग टर्म के लिए अपना पैसा जमा कर सकते हो और उसके ऊपर आपको ब्याज मिलता है। PPF was introduced in India in 1968 with the objective to mobilize small savings in the form of investment. PPF scheme कौन लाया है? भारत सरकार लाई। कब लाई? उन्नीस सौ अड़सठ में लाई। और इसका उद्देश्य क्या है कि जो छोटी सेविंग्स होती है, जो लोग थोड़ा-थोड़ा पैसा बचा लेते हैं हर महीने या हर साल, उस पैसे को कैसे यूटिलाइज किया जाए, उसी की है ये सेविंग स्कीम, ताकि लोगों को फायदा हो सके। अब हम आगे देखते हैं, यहां से स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन रहेगा, is there any risk in PPF account? क्या PPF account में कोई रिस्क है क्या? सबसे बड़ा प्रश्न यही आता है लोगों के दिमाग में कि हम इसमें पैसा जमा कराने वाले हैं, क्या इसमें हमारा पैसा सेफ है या नहीं है? तो देखिए इसका answer, the public provident fund PPF is a government backed saving scheme. ये जो PPF स्कीम है ये भारत सरकार की स्कीम है। It is managed by central government. The money in the PPF account and the returns it generates are guaranteed.
PPF स्कीम में लगाया गया समस्त पैसा भारत सरकार की गारंटी के तहत आता है। अगर आपने इसमें कोई पैसा लगाया है तो वो 100% सेफ है, सुरक्षित है, आपके पैसे को कुछ भी खतरा नहीं है किसी भी प्रकार का, ना तो आपके पैसे को खतरा, ना आपके ब्याज को खतरा। भले ही आपका बैंक लुट जाए, भले ही आपका पोस्ट ऑफिस लुट जाए, लेकिन फिर भी आपको आपका पूरा पैसा सुरक्षित देगी भारत सरकार। ठीक है, फिर आगे देखते हैं, Where can I open a PPF account. हम अपना पीपीएफ खाता कहां कहां खोल सकते हैं? तो देखिए, PPF account can be open in any post office, any branch of State Bank of India and some other nationalised bank. देश के लगभग समस्त बैंकों में पीपीएफ खाता खोला जा सकता है, पोस्ट ऑफिस में भी खोला जा सकता है और बैंक में भी खाता खोला जा सकता है। क्यों? क्योंकि जैसा कि मैंने कहा, ये किसी बैंक की स्कीम नहीं है, ना किसी पोस्ट ऑफिस की स्कीम है। ये किसकी स्कीम है? भारत सरकार की। तो आप चाहे पोस्ट ऑफिस में खोले चाहे बैंक में खोले, आपको उतना ही ब्याज मिलेगा और उतनी ही सिक्योरिटी मिलेगी, डरने की जरूरत नहीं है। फिर अगला है question, who can open PPF account. PPF account कौन खोल सकता है? तो देखिए, Indian citizens are eligible to open a PPF account. कोई भी भारतीय नागरिक पीपीएफ अकाउंट खोल सकता है, पहली बात। Non resident Indians, NRIs and Hindu undivided families HUF are not allowed to open a PPF account. जो एनआरआई हैं, जो विदेश चले गए हैं भारतीय, और जो एचयूएफ है, उन्हें पीपीएफ अकाउंट खोलने की अनुमति नहीं है। फिर उसके बाद देखते हैं अगला question, how many PPF account can be open. कितने पीपीएफ अकाउंट आप खोल सकते हैं, इसके बारे में जवाब दे देते हैं। अभी इसमें लेटेस्ट चेंज आया है नए रूल्स के अनुसार, उसी का बता रहा हूं मैं। The PPF rate of interest will be earned only primary account as long as the deposit remains within the year limit 1.5 lakh. ध्यान दे, कुछ लोग एक से ज्यादा भी पीपीएफ अकाउंट खोल लेते हैं। मैं क्लियर कर देता हूं, जैसे पैन कार्ड एक होता है, जैसे आधार कार्ड एक होता है, वैसे ही जो पीपीएफ अकाउंट होता है वो भी एक ही होता है, ठीक है। लेकिन कुछ लोग एक से ज्यादा अकाउंट खोल लेते हैं। कैसे खोल लेते हैं सर? एक बैंक में खुला लेते हैं, एक पोस्ट ऑफिस में खुला लेते हैं, इस तरह से, है ना। तो उसी के संबंध में भारत सरकार नया सुधार लेके आई है, ये कानून लेके आई है। देखिए क्या है, the PPF rate of interest will be earned only primary account. जो आपको आपका जो प्राइमरी अकाउंट होगा वो आप तय करेंगे आपका कौन सा प्राइमरी अकाउंट है। पीपीएफ के मान लीजिए आपने दो, दो अकाउंट खोल लिए, तो उसमें से आपको तय करना पड़ेगा कि मेरा प्राइमरी अकाउंट कौन सा है और उसी पर आपको पीपीएफ की रेट का ब्याज मिलेगा। दूसरे अकाउंट पर आपको पीपीएफ की रेट वाला ब्याज नहीं मिलेगा, केवल और केवल प्राइमरी अकाउंट पर मिलेगा अगर आपके एक से ज्यादा अकाउंट है तो, ठीक है।
पहली बात। और डेढ़ लाख रुपए तक की लिमिट है ही, हम जानते हैं कि एक साल में हम डेढ़ लाख तक जमा करा सकते हैं, इसके बारे में हम और चर्चा करेंगे। The investor choose two accounts from any post office और bank and after regularisation the primary account is the one they wish to maintain. अगर आपके पास दो अकाउंट है, मान लीजिए एक पोस्ट ऑफिस में एक बैंक में, तो आपको चूज करना पड़ेगा कि किस अकाउंट को आप PPF का प्राइमरी अकाउंट रखते हैं ताकि आपको PPF की ब्याज दर मिलती रहे। ठीक, if the primary account stays below the applicable investment limit each year, the balance in the second account will be combined with it. अगर आपने दो PPF account खोल रखे हैं और मान लीजिए प्राइमरी अकाउंट में आपने एक लाख रुपए जमा कराया और सेकंड अकाउंट में आपने पचास हजार रुपए जमा कराए, तो ये सिस्टम क्या करेगा, टोटल डेढ़ लाख रुपए लेता है ये सालाना, तो ये क्या करेगा, प्राइमरी अकाउंट का एक लाख भी आपके PPF account में मान लेगा और जो सेकंड अकाउंट है आपका उसमें जो पचास हजार रखा हुआ है उसे भी वो क्या कर देगा, कंबाइन कर देगा और इस तरह से आपके दोनों अकाउंट मिलकर डेढ़ लाख रुपए तक की लिमिट तक आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ठीक है, the primary account will continue to earn the prevailing scheme rate of interest after the merger. और डेढ़ लाख की लिमिट तक दोनों अकाउंट को मर्ज करने के बाद जो डेढ़ लाख की लिमिट है, अगर उसमें पैसा है आपका डेढ़ लाख की लिमिट तक, तो आपको PPF का ब्याज मिलता रहेगा। The second account excess balance will return without interest. और मान लीजिए सेकंड अकाउंट में आपके, मान लीजिए फर्स्ट अकाउंट में एक लाख रुपए पड़े थे और दूसरे अकाउंट में आपके सेकंड अकाउंट में मान लीजिए सत्तर हजार रुपए पड़े, तो सत्तर हजार में से ए पचास हजार पर आपको PPF की रेट ऑफ इंटरेस्ट का ब्याज मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि एक लाख फर्स्ट अकाउंट में है, पचास हजार आपके सेकंड अकाउंट से लिया जाएगा और डेढ़ लाख की लिमिट तक आपको PPF का ब्याज मिलेगा। बाकी के जो बीस हजार है, सत्तर हजार में से बीस हजार, पचास हजार गए तो बीस हजार, बीस हजार आपके सेकंड अकाउंट में पड़े रहेंगे ऐसे ही और उस पर कोई भी ब्याज नहीं मिलेगा यदि आपने डेढ़ लाख रुपए से ऊपर पैसा जमा करा दिया है PPF account में। सिंपल सी बात, यदि आपने डेढ़ लाख से ज्यादा पैसा जमा करा दिया है PPF account में तो उस पर किसी भी प्रकार का कोई ब्याज नहीं मिलेगा, ये ध्यान रखना। It is important to note that apart from the primary and second account, all other accounts will not earn any interest from the date of opening. यदि आपने एक प्राइमरी अकाउंट खोल लिया, एक सेकेंडरी सेकेंडरी अकाउंट भी खोल लिया PPF का, इसके अलावा भी कोई तीसरा अकाउंट खोल लिया, तो तीसरे अकाउंट में किसी भी प्रकार का कितना भी पैसा रखा हो उस पर किसी भी प्रकार का कोई ब्याज नहीं मिलेगा। नॉट अर्न एनी इंटरेस्ट, किसी भी प्रकार का कोई ब्याज नहीं मिलेगा है यदि आपने तीसरा अकाउंट और PPF का खोल लिया। तो सिंपल एंड शॉर्ट, कितने PPF account रख सकते हैं? एक PPF account रख सकते हैं, सिंपल सी बात, ठीक है। और इन्वेस्टमेंट कितना कर सकते हैं? डेढ़ लाख, जिसकी हम अभी और चर्चा कर लेंगे, ठीक है।
फिर आगे, whether joint account is allowed in PPF, PPF में क्या आप ज्वाइंट अकाउंट खोल सकते हैं आप शामिल होकर? तो no, a PPF account can not be open in joint names. Joint account नहीं खोला जा सकता है PPF में, आप सिंगल नेम से ही खोल सकते हो अकाउंट को। फिर आगे है, what is the minimum age to open a PPF account. PPF account खोलने की न्यूनतम उम्र या आयु कितनी हो सकती है? There is no restriction on the age limit to open a PPF account. PPF account खोलने के लिए किसी भी प्रकार की कोई एज लिमिट तय नहीं की गई है, यानी कि एक छोटे बच्चे से लेकर एक बड़े व्यक्ति तक कोई भी PPF account खोल सकता है। However, a PPF account of a minor can only be handled by a parent guardian on his her behalf until the account holder turns 18। यदि कोई बच्चा है जिसके नाम पर PPF account, account खोला जाएगा तो 18 वर्ष की उम्र तक तो उसके पेरेंट्स उस अकाउंट को चलाएंगे और 18 वर्ष के बाद वो अकाउंट किसके नाम पर हो जाएगा? कंप्लीटली उस बच्चे के नाम पर, जो कि 18 वर्ष से ऊपर होते ही उसके नाम पर हो जाएगा। तो यदि आपको बच्चे के नाम पर PPF account खोलना है तो आप खोल सकते हैं। 18 वर्ष तक पेरेंट्स चलाएंगे उसे, उसके बाद वो बच्चा चलाएगा। ठीक है, इसके बारे में अभी और जानकारी दे देते हैं। इस संबंध में अभी नया नियम आया है, just latest PPF account for minor, ये नए नियम आए हैं जो बिल्कुल मैं बता रहा हूं आपको। ये क्या है? In the case of PPF accounts open under the name of a minor, the interest rate applicable to post office saving account POSA will be paid for such irregular accounts in which minor accounts does not have parent account information until the minor reaches the age of 18. ठीक है, at which point they become eligible to open their own account. Simple सी बात क्या कह रहा है देखिए, in the case of PP accounts open under the name of minor, यदि आपने बच्चे के नाम पर कोई अकाउंट खोला, पेरेंट्स ने यदि बच्चे के नाम पर PPF account खोला, the interest rate applicable to post office saving account, तो उस अकाउंट में आपको कौन सी ब्याज दर दी जाएगी? अगर इर्रेगुलर अकाउंट है, ध्यान रखना इर्रेगुलर अकाउंट है, अगर बच्चे का PPF account जो आपने खोला है वो इर्रेगुलर है तो, तो पोस्ट ऑफिस की जो सेविंग बैंक की ब्याज दर है वो दिया जाएगा, PPF की रेट नहीं मिलेगी। ध्यान रखना, किसकी ब-, किसका ब्याज मिलेगा आपको? सेविंग अकाउंट का। PPF का जो रेट है वो तो 7.1 है और जो सेविंग अकाउंट है उसका रेट है 4% के आसपास, तो आपको 4% मिलेगा। किस केस में? Irregular accounts. इर्रेगुलर अकाउंट्स क्या होते हैं? ऐसे PPF अकाउंट्स जो बच्चे के नाम पर खोले गए हैं और जिसमें माँ बाप की इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है, या माता ने भी बच्चे के नाम से अकाउंट खोल लिया PPF और पिता ने भी उसी बच्चे के नाम से एक और PPF account खोल लिया, ठीक है, इस केस में उसे इर्रेगुलर अकाउंट माना जाएगा और उस, उस अकाउंट पर केवल और केवल सामान्य जो ब्याज दर होती है बचत की, बचत खाते की, वही दी जाएगी, PPF account की ब्याज दर नहीं दी जाएगी। हाँ, यदि वो इर्रेगुलर अकाउंट नहीं है और बच्चे के नाम पर PPF account खोल लिया है तो उस पर PPF की ही रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगी, ये क्लियर कर लेना।
फिर आगे देखिए, और कब तक? ये 18 वर्ष की उम्र तक, क्योंकि 18 वर्ष जैसे होंगे बच्चा खुद उस अकाउंट को ऑपरेट करने लग जाएगा पीपीएफ को, ठीक है। From that point onwards the standard PPF interest rate will be applied, ठीक है। 18 वर्ष के बाद उस पीपीएफ अकाउंट पर क्या ब्याज दर मिलेगी? जो पीपीएफ की स्टैंडर्ड रेट है वही ब्याज दर मिलेगी। The maturity period for these accounts will be calculated starting from the date of minor attend authorise adulthood, that is the date of from which they become eligible to open the account. जैसे ही बच्चा 18 वर्ष का होता है उसको पीपीएफ के अकाउंट की जो ब्याज दर है वो भी मिलेगी। और मैच्योरिटी पीरियड क्या होगा? The maturity period for this accounts will be calculated starting from the date the minor attend adulthood. तो ये चीज क्लियर हो गई कि मैच्योरिटी कब मानी जाएगी? जब बच्चा 18 साल का हो जाएगा, 18 साल से उसका वन ईयर स्टार्ट हो जाएगा पीपीएफ अकाउंट का। जैसे कि हम जानते हैं, हम आगे भी चर्चा करेंगे, 15 साल का पीरियड होता है पीपीएफ अकाउंट का। तो अगर मान लीजिए उसकी उम्र 5 साल है और 5 साल की उम्र में उसने पीपीएफ अकाउंट खोला, तो 5 साल से काउंट नहीं होगा उसका 15 साल, बल्कि कब से काउंट होगा? जब वो एडल्ट हो जाएगा, 18 साल का हो जाएगा, तब से उसका 1 ईयर काउंट होगा और फिर 15 साल काउंट होंगे, ठीक है। फिर आगे देखते हैं what are the minimum and maximum limit for investment in PPF. तो पीपीएफ में हम कितना, कम से कम कितना निवेश कर सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा कितना? तो देखिए, the minimum investment in a financial year first April to thirty first March पांच सौ रुपीज। आप 1 अप्रैल से किसी भी वर्ष, ध्यान रखना, वैसे साल अलग होता है, आप जनरली आप साल क्या जानते हो? कैलेंडर ईयर को 1 जनवरी से 31 दिसंबर को कहते हो आप साल। लेकिन जब हम फाइनेंस की बात करते हैं, जब हम पैसे की बात करते हैं, शेयर मार्केट हो या कुछ भी हो, जहां शेयर मार्केट या फाइनेंशियल की बात आ गई वहां हमेशा ईयर का मतलब होता है 1 अप्रैल से 31 मार्च। तो आप किसी भी 1 अप्रैल से 31 मार्च के दौरान आपको कम से कम पीपीएफ में पांच सौ रुपए तो निवेश करने ही पड़ेंगे। The maximum limit investment in a financial year 1.5 lakh. और मैक्सिमम कितना कर सकते हैं एक फाइनेंशियल ईयर में, ध्यान रखना, एक फाइनेंशियल ईयर में आप 1.5 लाख इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और कम से कम 500। सर अगर मान लीजिए 31 मार्च मैंने तीस मैंने मान लीजिए मार्च में खाता खोला, 15 मार्च को खाता खोला मैंने और मैंने 1.5 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट कर दिया, तो क्या मैं फिर 2 अप्रैल को फिर 1.5 लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकता हूं? हाँ कर सकते हो, क्योंकि अगला फाइनेंशियल ईयर चालू हो जाएगा। भाई 31 मार्च तक पहला फाइनेंशियल ईयर खत्म हो जाएगा, फिर जैसे ही 1 अप्रैल आएगी फिर नया फाइनेंशियल ईयर चालू हो जाएगा, फिर आप 1.5 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, ठीक है। अब आगे देखते हैं, What is the initial minimum amount required to open a PPF account? अगर आप नया पीपीएफ अकाउंट खोलना चाहते हैं तो कम से कम कितना अमाउंट चाहिए, कितना पैसा चाहिए उसके लिए? तो देखिए, initial minimum amount to required to open a PPF account is just 500। इसकी भी मात कितना है, पांच सौ रुपये। पहले सौ रुपए में खुल जाता था, अब क्या कर दिया गया है कि अगर आपको पीपीएफ अकाउंट खोलना भी है ना, स्टार्टिंग भी करनी है, तो भी कम से कम पांच सौ रुपए से खोलना पड़ेगा, पांच सौ रुपए निवेश करना होगा। फिर अगला है how many times we can deposit money in PPF account. PPF account में हम कितनी बार पैसा जमा करा सकते हैं, इसके कुछ पहले नियम थे, अब देखिए क्या है। An individual can deposit money into a PPF account minimum one time and maximum no limit during a given financial year one first April to thirty first March. आपको कम से कम सालाना एक बार तो पैसा जमा कराना ही पड़ेगा, जैसा कि मैंने बताया मिनिमम राशि जमा करानी पड़ेगी। और उसके बाद कितनी भी बार आप साल में पैसा जमा कराएं, टुकड़ों में जमा कराएं, कोई दिक्कत नहीं है, आप कितना भी पैसा जमा कराएं। इसके बारे में हम वीडियो के एंड में एंड तक बने रहे, हम चर्चा करने वाले हैं, है ना, ये सब चीजें। और फिर देखिए, can each member of my family open PPF account in their own name? क्या मेरी फैमिली का प्रत्येक मेंबर, मेरी वाइफ, मेरे बच्चे, सब अपने नाम पर पीपीएफ अकाउंट खोल सकते हैं क्या? यस, खोल सकते हैं। Each family member can open PPF account in their own name. आपके फैमिली का प्रत्येक मेंबर पीपीएफ अकाउंट खोलने के लिए रेडी है, वो खोल सकता है, ठीक है। फिर अगला है टेन्योर और मैच्योरिटी, मैच्योरिटी पीरियड और lock in period of PPF account. PPF account का मैच्योरिटी पीरियड कितना है, टेन्योर कितना है या लॉक इन पीरियड कितना है, वो देख लीजिए। A PPF account comes with a specified lock in period of complete 15 financial years excluding financial years of account opening. जिस साल आपने अकाउंट खोला है उसके फाइनेंशियल ईयर को काउंट नहीं किया जाएगा, उसके अलावा 15 फाइनेंशियल ईयर आपको पीपीएफ अकाउंट में अपना पैसा रखना कंपलसरी है। उससे पहले आप अपना अकाउंट से सारा पैसा नहीं निकाल सकते। मैं रिपीट कर रहा हूं, जिस साल आपने पैसा अकाउंट खोला है पीपीएफ का, उसके अलावा और 15 साल चाहिए तब जाके आपका ये लॉक इन पीरियड कंप्लीट होगा। ये क्या है लॉक इन पीरियड? कि 15 साल तक आपका पैसा पीपीएफ अकाउंट में ही जमा रहेगा, उससे पहले आप नहीं निकाल सकते। हालांकि इसमें कुछ क्लॉज है जिसकी हम बाद में चर्चा करेंगे कि आंशिक निकासी कितनी है, यानी कि पार्शियल विड्रॉल कितना कर सकते हैं, ये मैं आगे बताऊंगा आपको, है ना, इसकी चर्चा करने वाले हैं। Every first April to thirty first March will be counted as one PPF year. जैसा कि मैंने बताया पीपीएफ में ईयर की गणना कैसे होती है, फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च के एक पीपीएफ कहेंगे, फिर नेक्स्ट पीपीएफ ईयर फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च का ही होगा, ये क्लियर कर लेना।
फिर आगे है three options after PPF account maturity. आपका PPF अकाउंट पंद्रह साल बाद मैच्योर हो गया तो क्या क्या ऑप्शन है? ऐसे तीन ऑप्शन है जो आप चूज कर सकते हैं। पहला, can take maturity payment for submitting account closure from form along with passbook and consult post office और बैंक। यदि आपके पंद्रह साल हो गए हैं कंप्लीट PPF अकाउंट के और आप PPF अकाउंट को बंद करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अपनी PPF अकाउंट के जहां आपने PPF अकाउंट खुलाया है बैंक में या पोस्ट ऑफिस में, वहां जाएं और उनसे संपर्क करें, अपनी पासबुक ले जाएं और अपना कंप्लीट सेटलमेंट कर लें और आपको सारा पैसा मिल जाएगा। पहला ऑप्शन। दूसरा option, can retain maturity value in his her account further without deposit. आप चाहें तो PPF के पंद्रह साल होने के बाद जितना पैसा आपने जमा करा दिया अब तक वो रखें और, और नेक्स्ट आपको अगला पैसा जमा कराने की जरूरत नहीं है और उसे बैंक में ही रखें। The PPF interest rate will be applicable and payment can be taken at any time और can take one withdrawal in each financial year. देखो ये क्या है, सेकंड पॉइंट क्या कर रहा है कि आप चाहें तो PPF अकाउंट को पंद्रह साल के बाद में एक्सटेंड कर सकते हैं, उसे आगे भी जारी रख सकते हैं। इसके दो ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन है विदाउट डिपॉजिट। मान लीजिए मेरे PPF अकाउंट में जितना पैसा है मैं चाहता हूं उतना ही रहे, अब मैं और ज्यादा उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहता, लेकिन मैं चाहता हूं कि मेरे को PPF की ब्याज दर का लाभ मिलता रहे, क्योंकि मैं सेविंग अकाउंट में डालूंगा तो मुझे कम ब्याज मिलेगा, PPF में मुझे ज्यादा मिल रहा है और उसमें टैक्स भी नहीं लगता है ना। तो मैं चाहता हूं कि यार मैं अब और तो पैसा ऐड नहीं करना चाहता, लेकिन ये PPF अकाउंट में रहना दूं। तो आप ऐसा कर सकते हैं, विदाउट डिपॉजिट अपने PPF अकाउंट को पंद्रह साल बाद भी जारी रख सकते हैं और फिर उसके बाद पैसा कम मिलेगा। आप एक फाइनेंशियल ईयर में एक बार विड्रॉल कर सकते हैं और चाहे तो पूरा विड्रॉल कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, पैसा पूरा मिल जाएगा। लेकिन एक फाइनेंशियल ईयर में एक बार ही विड्रॉ करोगे। अगर मान लीजिए आपने एक बार विड्रॉ कर लिया कम पैसा और फिर जरूरत पड़ी तो अगले फाइनेंशियल ईयर में ही होगा विड्रॉ, ये ध्यान रखना। फिर आता है तीसरा ऑप्शन हमारा, देखिए, can extend his her account for further block of five years with deposit. अब ये ती-, ये दूसरा केस आ गया उसका, किसका, एक्सटेंड करने वाले का। इसमें आप पांच साल के लिए एक्सटेंड कर सकते हो अपने अकाउंट को, लेकिन डिपॉजिट के साथ। वो तो था विदाउट डिपॉजिट। इसमें हम क्या करेंगे, जैसे सालाना हम पंद्रह साल तक डिपॉजिट करते आ रहे हैं ना, वैसे आगे भी अगर आप पंद्रह साल के बाद भी डिपॉजिट करना चाहते हो PPF अकाउंट में पैसा, तो भी कर सकते हो। और आपको इसको कहते हैं PPF अकाउंट को एक्सटेंड करना या एक्सटेंशन लेना। कितने साल का होता है ये, पांच साल का है, ठीक है। And so on within one years of maturity by submitting prescribed extension form. और ये पांच साल का आप बार बार में कर सकते हो एक्सटेंड। उसके लिए आपको एक्सटेंशन फॉर्म जमा करना पड़ेगा अपने बैंक या पोस्ट ऑफिस में, और उसके बाद ये चालू हो जाएगा। Discontinued account can not be extended. अगर आपका PPF अकाउंट किसी कारणवश डिसकंटिन्यू हो गया था तो उसे आप एक्सटेंड नहीं करा सकते हो। अगर आपने पैसा जमा नहीं कराया, मान लीजिए PPF में मिनिमम इन्वेस्टमेंट नहीं किया और आपका डिसकंटिन्यू अकाउंट हो गया, तो आप उसे एक्सटेंड नहीं कर सकते, ठीक है।
In extended account with deposit one withdrawal can be taken in each financial year. यदि आपने पांच साल का एक्सटेंशन पीरियड चुना और डिपॉजिट वाला चुना, एक तो विदाउट डिपॉजिट था, ये वाला कौन सा है डिपॉजिट वाला, तो आप कितनी बार उसमें से पैसा निकाल सकते हैं, एक बार निकाल सकते हैं, one withdrawal each financial year, ठीक है। Subject to maximum limit sixty percent of balance credit at the time of maturity in the block of five years. अच्छा, विदाउट डिपॉजिट वाले में तो आप सारा पैसा एक साथ निकाल सकते थे, लेकिन विद डिपॉजिट वाले, ये ध्यान रखना, विदाउट डिपॉजिट वाला जो हमने केस देखा उसमें तो सारा पैसा आप एक ही बार में एक साल में निकाल सकते थे, लेकिन विद डिपॉजिट वाले में आप सारा पैसा नहीं निकाल सकते। जितना आपने ब्लॉक फाइव इयर्स का ब्लॉक चुना ना, उसके पहले आपका कितना बैलेंस था उसका साठ परसेंट निकाल सकते हो। मान लीजिए पंद्रह साल हो गए, पंद्रह साल खत्म हुए और आपके अकाउंट में मान लीजिए बीस लाख रुपए और आपने पांच साल का चुन लिया एक्सटेंशन पीरियड, तो आप कितना पैसा निकाल पाएंगे? मान लीजिए पंद्रह साल के बाद आपके खाते में बीस लाख की बजाय कितने हो गए, ब्याज जुड़ के मान लीजिए पच्चीस लाख हो गए, लेकिन वो पच्चीस लाख का साठ परसेंट नहीं मिलेगा, बल्कि बीस लाख जो आपके पंद्रह साल में हुए ना उसका साठ परसेंट मिलेगा। फिर ऐसे ही मान लीजिए पांच साल खत्म हो गए, आपके टोटल अमाउंट हो गया मान लीजिए पांच साल पंद्रह प्लस पांच, बीस साल बाद आपके अकाउंट में हो गए मान लीजिए तीस लाख रुपए। फिर आपने और पांच साल का एक्सटेंशन पीरियड चुन लिया, तो इस तीस लाख का साठ परसेंट फिर आप वो निकाल पाएंगे विड्रॉल, ठीक है, क्लियर है। हाँ, ब्लॉक ईयर खत्म होगा तब तो आप सारा पैसा निकाल ही सकते हैं। जैसे मान लीजिए ब्लॉक फाइव ईयर का ब्लॉक खत्म हो गया, पंद्रह प्लस पंद्रह साल प्लस पांच साल का आपने ब्लॉक एक्सटेंशन पीरियड चुना, तो बीस साल जैसे होंगे पूरा पैसा निकाल लो। लेकिन फिर अगर आपने आपका मन हुआ नहीं मैं तो और एक्सटेंड करना चाहता हूं, तो फिर इस चक्र में चलते रहेंगे आप, ठीक है। फिर आगे आता है next, how many times a PPF account can be extended. PPF account को कितनी बार एक्सटेंड किया जा सकता है, पांच पांच साल के पीरियड को कितनी बार एक्सटेंड किया जा सकता है। PPF account can be extended any number of times without any restrictions. आप पांच पांच साल के पीरियड में कितनी बार भी PPF account को बढ़ाते रहें, जब तक आपकी आयु है तब तक बढ़ाते रहे, कोई दिक्कत नहीं। For example, if an account matures on March thirty first twenty twenty five, it can be extended till March thirty first twenty thirty. यदि आपका 2025 में मेच्योर होने वाला है अकाउंट, तो उसे आप पांच साल बढ़ाकर 2030 तक कर सकते हो। The next extension will be until March thirty first twenty thirty five and so on. तो पांच साल का ब्लॉक चुन लिया आपने, 2025 में आपके पंद्रह साल हो गए थे, उसके बाद आपने पांच साल चुना, तीस साल हो गए, फिर पांच साल चुन सकते हो, पैंतीस हो जाएंगे, फिर पांच साल चुन सकते हो, चालीस हो जाएंगे। इस तरह से ये चलता रहेगा। पांच साल का एक्सटेंशन पीरियड कितनी बार भी चलाओ कोई दिक्कत नहीं।
फिर आगे है what is the rate of interest on PPF. अभी जो PPF की रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो क्या चल रही है देखिए, the current interest rate is 7.1% per annum. ध्यान रखना, एक साल में कितना ब्याज मिलेगा आपको PPF पर, जितना पैसा जमा है उसका 7.1%, 7.1% आपको ब्याज मिलेगा। ये रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज होती रहती है जनरली, जनरली एक साल में एक बार ही चेंज होती है जनरली। बाकी देखिए सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है, interest shall be applicable as notified by ministry of finance on quarterly basis every 3 months. हर 3 महीने में फाइनेंस मिनिस्ट्री जो PPF की इंटरेस्ट रेट है उसे रिव्यू करती है और 3 महीने में जो रिव्यू करती है उसके बाद वो डिसाइड करती है कि अगले 3 महीने के लिए कौन सी इंटरेस्ट रेट दी जाएगी PPF पे। जनरली हर 3 महीने में रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं बदली जाती है PPF की, सालाना बदली जाती है। रिव्यू हर 3 महीने में करते हैं लेकिन बदलते नहीं है वो हर 3 महीने के। आप सोचेंगे 7.1 है फिर हर 3 महीने में ऐसे ना, वो जनरली एक साल में बदली जाती है और कई बार तो एक साल में भी नहीं बदली जाती, दो-दो साल तक कांस्टेंट रहती है, ठीक है। फिर है तीसरा point, the interest shall be calculated for the calendar month on the lowest balance in the account between the close of the fifth day and the end of the month. अब इंटरेस्ट कैसे मिलता है आपका, प्रति माह हर महीने जितना आपका PPF में बैलेंस है, लोएस्ट बैलेंस, मान लीजिए आपके अकाउंट में पांच छह तारीख को आपके अकाउंट में मान वो 3 तारीख को मान लीजिए आपके अकाउंट में था 2 लाख रुपए, ठीक है, और फिर हो गया आपके मान लीजिए 10 तारीख को हो गया 3 लाख रुपए। तो जो भी आपका मिनिमम बैलेंस होगा ना उस महीने का, उसके आधार पर आपको क्या दिया जाएगा, ब्याज। ध्यान रखना, हम इसकी चर्चा करेंगे बाद में कि 5 तारीख तक अगर आप पैसा जमा कराते हो तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, 5 तारीख से लेके बाद में जमा कराते हो तो उस महीने का ब्याज नहीं मिलता। हम इसकी चर्चा बाद में करेंगे, है ना। Fourth point, interest shall be credited to the account at the end of the each financial year. ध्यान रखना, ब्याज तो कैलकुलेशन, जो ब्याज की कैलकुलेशन होती है वो हर महीने होती है, लेकिन हर महीने ब्याज आपके अकाउंट में नहीं आएगा PPF के। ब्याज की एंट्री केवल एक साल में एक बार ही दिखेगी आपको आपके अकाउंट में, लेकिन उसका कैलकुलेशन हर माह होता है, यानी कि हर माह आपका ब्याज जुड़ता जाएगा, जुड़ता जाएगा, लेकिन उसकी एंट्री कब होगी, एक साल में केवल एक बार, ठीक है। इस तरह से होता है PPF का कैलकुलेशन। आगे चलते हैं, what is the best time to deposit money in PPF account in year. यदि आप PPF में पैसा जमा कराना चाहते हैं तो ये मेरे से क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि एक किसी साल में हम कब पैसा जमा कराएं कि हमको ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट मिले। तो देखिए, It is always advisable to invest in the PPF at the beginning of the year because of compounding power of interest. हमेशा क्या सलाह दी जाती है कि जैसे ही एक अप्रैल स्टार्ट हो, आप अपना जो जितना भी पैसा आप जमा कराना चाहते हैं वो कोशिश करें कि सारा का सारा पैसा जल्दी से जल्दी एक अप्रैल के बाद तुरंत आप जमा करा दें ppf में। क्यों? क्योंकि अगर आप अप्रैल में ही जमा करा देंगे तो आपको अप्रैल का ब्याज मिलेगा, फिर मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर सबका ब्याज मिलेगा, ठीक है। और अगर आप लेट जमा कराएंगे तो फिर लेट ब्याज जुड़ेगा, ठीक। This way you will be earning interest on the deposits for the entire year. और इस तरीके से आप क्या कर पाएंगे, सारे साल का ब्याज ले पाएंगे। अगर आपने दिसंबर में पैसा जमा कराया तो दिसंबर से आगे के महीनों का ही ब्याज मिलेगा, पूरे साल भर का नहीं मिलेगा। अगर पूरे साल भर का ब्याज लेना है तो आपको अप्रैल में पैसा जमा कराना चाहिए। हाँ, जिस दिन अकाउंट खोलो उसके लिए अप्रैल होना जरूरी नहीं है भाई। जब आप अकाउंट खोल रहे हो ppf का, वो तो किसी भी महीने में खोलो, अब वो जो है आपकी व्यवस्था उसके अनुसार खोल सकते हो। उसके लिए वेट मत करना कि यार मैं जब अप्रैल आएगा तभी अकाउंट खोलूं तो मेरे को ज्यादा फायदा होगा ना, ठीक है। अकाउंट तो किसी भी महीने में खोल लो। फिर है otherwise you will get interest on deposit of remaining months. जैसा कि मैंने बताया, जिस महीने में जमा कराओगे पैसा उसी महीने से आपको ब्याज मिलता है। अगर लेट महीना लेट पैसा जमा कराओगे तो लेट ब्याज मिलेगा, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, what is the best time to deposit money in PPF account in a month. ये भी क्वेश्चन आता है कि सर महीने की कौन सी तारीख को हम पैसा जमा कराएं कि हमें उस महीने का ब्याज मिल जाए। ये भी चेक करें इसमें ppf में। देखो, if a PPF account holder deposits in PPF account from first to fifth of any month, he she will be eligible for PPF interest of that month too. यदि आपने किसी भी महीने के एक तारीख से पांच तारीख के बीच में ppf account में पैसा जमा कराया तो आपको उस महीने का भी ब्याज मिलेगा उस राशि पे। मान लीजिए आपने जून में पैसा जमा करा रहे हैं और अगर आपने पहली जून से लेके पांच जून तक एक लाख रुपए जमा करा दिया तो आपको जून का भी ब्याज मिलेगा। लेकिन अगर आपने छह जून को ब्याज जम, जमा कराया ना पैसा, तो जून का ब्याज आपको नहीं मिलेगा, ये ध्यान रखना। Otherwise he she will not be eligible for PPF interest of that month. इसलिए आपको हमेशा जब भी ppf account में पैसा जमा कराएं तो हमेशा एक तारीख से लेकर पांच तारीख तक ही जमा कराएं ताकि आपको उस महीने का ब्याज भी मिल सके। फिर आगे देखते हैं, PPF 100% secured from court orders. ये क्वेश्चन बहुत जबरदस्त आता है मेरे पास, इसलिए मैं इसका जवाब भी बहुत अच्छे तरह से देता हूं कि कोर्ट ऑर्डर से भी ppf account सुरक्षित है। ये क्या चीज है सर, ये तो हमने कभी देखा ही नहीं। बस यही है सबसे बढ़िया चीज, आप देखो इसको। Number one point, as per section nine of Public Provident Fund Act 1968, the amount in a PPF account can not be attached under any decree or order of the court to recover any debt or liability incurred by the account holder. जो ppf का अकाउंट है सेक्शन नाइन वो ये कहता है कि PPF account में आपके कितने भी लाख रुपए जमा हो, उस पैसे का प्रयोग ना तो कोई व्यक्ति ना कोई कोर्ट आपसे रिकवरी के नाम पर कर सकता है। मान लीजिए आपने किसी व्यक्ति से उधार ले रखा है या कुछ हो गया, आपके कोई प्रॉब्लम आई, ठीक है, और आपके अकाउंट में पैसा है लेकिन आपके बैंक में पैसा नहीं है, PPF account में पैसा है आपके लेकिन आपके बैंक अकाउंट में पैसा नहीं है और आप से रिकवरी मांग रहे हैं कि आप हमारा पैसा दो, लोग मांग रहे हैं और कोर्ट में चले गए कि हमारा पैसा दो, इसके पास पैसा है PPF account में, उससे दिलाओ। तो कोर्ट ये नहीं कहेगा कि PPF account से पैसा इन उधार देने वालों को दे दो। क्यों? क्योंकि PPF account एक फ्यूचर प्लानिंग मानी जाती है और फ्यूचर प्लानिंग के कारण PPF account में रखा गया पैसा कोर्ट कभी भी ये नहीं कहेगा कि आप उधार देने वाले, जिनसे आपने उधार लिया या किसी और केस में आप फंसे हुए हैं तो वो पेमेंट PPF account से करे, ऐसा नहीं होगा। तो ये PPF account में रखा गया सारा का सारा पैसा सुरक्षित है, 100%, इसकी रिकवरी कोई नहीं कर सकता। लेकिन इसमें एक क्लैरिफिकेशन आया था, वो भी सुन लो अब। नंबर 2 पॉइंट, एक clarification by the Central Board of Direct Tax stated that the above section 9 applies only to attachment under a decree और order of a court of law and not to attachment by the income tax authorities and estate duty authorities. अगर आपने इनकम टैक्स का पैसा खा लिया है और PPF account में पैसा रख दिया और इनकम टैक्स वालों को बोल रहे हो कि मेरे पास तो पैसे ही नहीं है आपको टैक्स देने के, तो उस पर यह नियम लागू नहीं होगा। इनकम टैक्स और स्टेट ड्यूटी तो आपको PPF account से भी चुकानी पड़ेगी अगर आपने नहीं चुकाई है। अगर आपने इनकम टैक्स का पैसा खा लिया है, है ना, और स्टेट ड्यूटी का पैसा आपने खा लिया है, नहीं चुका रहे हैं आप, और आप बोल रहे हैं कि मेरे पास तो पैसा ही नहीं है, है ना, मैं कहां से दूं, तो अगर आपके PPF account में पैसा होगा ना तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपके PPF account से भी पैसा निकाल लेगा। केवल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और एस्टेट ड्यूटी ही ऐसी अथॉरिटी है जो आपके PPF account से भी पैसा निकाल सकती है। इसके अलावा देश में और कोई भी मामला हो, आपका पैसा PPF account से नहीं निकाला जा सकता, चाहे से आपकी वाइफ हो, आपका स्पाउस हो। मान लीजिए आपने तलाक लिया और आपके PPF account में लाखों रुपए पड़े, तो लाखों रुपए उन PPF account के पैसे को आपका स्पाउस भी नहीं ले सकता है, चाहे से वो वाइफ हो या पति हो या पत्नी, दोनों ही केस में कोई भी आपका PPF account का पैसा कोर्ट के थ्रू भी नहीं ले सकता। फिर अगला पॉइंट है, देखते हैं PPF का ही third point, hence in case of payment of business liabilities और to pay alimony to spouse in case of marital dispute और to settle a divorce case etcetera, an individual's immovable property and investment may be attached in case of shortage of money. ध्यान दे, अगर आप किसी से तलाक ले रहे हैं या आपने बिजनेस में उधार लिया हुआ है, तो आपके ऊपर जितना भी कर्जा है या कोर्ट आपका डाइवोर्स जो हो रहा है, तलाक हो रहा है, उसमें स्पाउस को पैसा दिलाना चाहता है, तो आपकी जितनी भी प्रॉपर्टी है, जितना भी आपके पास पैसा है, वो सब उसको शामिल कर लेगा और पेमेंट दिलाने के लिए स्पाउस को कोशिश करेगा। लेकिन आपके पीपीएफ अकाउंट में रखा हुआ पैसा, but the amount in a PPF account can not be attached under any court order with respect to any debt और any liability of the account holder. अगर आपके पीपीएफ अकाउंट में कोई पैसा रखा हुआ है तो कोर्ट ये नहीं कह सकता कि अपने आपने डाइवोर्स लिया है, तलाक लिया है, तो पीपीएफ अकाउंट में जो रखा हुआ पैसा है उसमें से आप अपने स्पाउस को वो पैसा दे दीजिए, या आपने जो बिजनेस में उधार लिया हुआ है पीपीएफ में से निकालिए पैसा और जिससे उधार लिया है उसे चुकाइए, ऐसा कोर्ट भी नहीं कह सकता। यानी कि पीपीएफ अकाउंट में रखा गया पैसा आपके जीवन के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि तलाक हो या किसी बिजनेस में उधार लिया हो तब भी आपकी पूरी प्रॉपर्टी कोई आपसे छीन सकता है, आपका पूरा पैसा किसी भी अकाउंट का वो आपसे छीन सकता है, लेकिन पीपीएफ अकाउंट में रखा गया पैसा आपसे कोर्ट भी नहीं छीन सकता, कोई भी आपसे नहीं छीनेगा, ऐसा ये प्रावधान है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। What are the tax implications on PPF? तो देख लेते हैं पीपीएफ में टैक्स के रूल्स क्या है। तो number one point, rupees 1.5 lakh will be exempted from tax deduction under section 80C of the Income Tax Act 1961। आप डेढ़ लाख रुपए तक इनकम टैक्स के सेक्शन 80C में छूट पा सकते हैं। जिस साल आपने डेढ़ लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया उस साल आप डेढ़ लाख रुपए तक अपने इनकम टैक्स में छूट पा सकते हैं। किस सेक्शन के तहत? सेक्शन 80C के तहत। ठीक है, second point, interest earned on the PPF will be completely tax free. आपको पीपीएफ में जितना भी ब्याज मिलेगा उस पर किसी भी प्रकार का कोई टैक्स नहीं लगेगा। देखिए पहला टैक्स कब बचा, तीन प्रकार के टैक्स बचते हैं इसमें, ट्रिपल ई कैटेगरी आता है। देखिए triple E category scheme, exempt, exempt, exempt. ये कौन सी कैटेगरी होती है कि इनिशियल इन्वेस्टमेंट किया आपने डेढ़ लाख का, तब आपको एटीसी में टैक्स छूट मिल गई। इंटरेस्ट अर्न्ड किया, जो ब्याज प्राप्त कर रहे हैं उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा आपको। ठीक है, और मेच्योरिटी अमाउंट जो आपको मिलेगा ना अंत में पीपीएफ का पंद्रह साल बाद, उस पर भी किसी प्रकार का कोई टैक्स नहीं लगेगा। यानी कि प्रारंभ से लेकर अंत तक पीपीएफ पर किसी भी प्रकार का कोई टैक्स नहीं लगता है। फिर आते हैं what are the STG, STCG and LTCG tax implications, ये भी देख लेते हैं। No STCG short term capital gain tax and no LTCG long term capital gain tax. PPF से प्राप्त होने वाले ब्याज या मैच्योरिटी वैल्यू पर किसी भी प्रकार का ना तो कोई short term capital gain tax लगता, ना ही कोई long term capital gain tax लगता। ये जनरली किस पे लगते हैं? शेयर मार्केट से होने वाली इनकम, प्रॉपर्टी से होने वाली इनकम, इन पर लगते हैं। ठीक है, फिर आगे चलते हैं हम। If I open a PPF account in minor child's name, can I claim tax deductions from both accounts, that is my child's and mine, when I file taxes? तो क्वेश्चन यह है कि मान लीजिए मैंने अपने नाम पर भी PPF account खोल रखा है और बच्चे के नाम पर भी PPF account खोल रखा है, तो क्या दोनों में जो राशि जमा कर रहा हूं उस राशि को मैं अपने इनकम टैक्स में शो करके, एटीसी में शो करके क्या मैं छूट पा सकता हूं? यह है क्वेश्चन। तो आंसर देखिए, the maximum investment of rupees 1.5 lakh applies to all contribution you make your to your account, your minor child's account and your spouse account collectively. आपने अपने नाम पर PPF account खोला है, अपने बच्चे के नाम पर PPF account खोला है या अपने स्पाउस के नाम पर PPF account खोला है और आप पैसा जमा करा रहे हैं, तो तीनों अकाउंटों को मिलाकर आप कितने रुपए की छूट ले सकते हो? डेढ़ लाख रुपए तक की। सीधी सी बात है, PPF के तहत आप एटीसी सेक्शन में इनकम टैक्स की डेढ़ लाख तक की छूट ले सकते हो। आप ये नहीं कर सकते कि मेरे अकाउंट में मैंने डेढ़ लाख की छूट ले ली, माइनर के अकाउंट नाम पर अकाउंट खोला उसमें डेढ़ लाख की छूट ले ली, स्पाउस के नाम पर अकाउंट खोला और पैसा मैं जमा करा रहा हूं फिर डेढ़ लाख की छूट ले ली, ऐसा नहीं होगा। आप जितने भी आप अकाउंट में पैसा जमा करा रहे हो उसमें टोटल मिलाकर डेढ़ लाख रुपए तक की छूट ले सकते हो। For example, if you contribute rupees 1 lakh toward your account and 1 lakh toward your child's account and 1 lakh toward your spouse account, you can claim only 1.5 lakh as deduction, not 3 lakh. जैसे कि मैंने बताया, आपने तीनों अकाउंटों में तीन लाख रुपए जमा करा दिए अपने पास से, लेकिन आपको डिडक्शन कितने का मिलेगा? केवल डेढ़ लाख रुपए तक का ही डिडक्शन मिलेगा, तीन लाख का नहीं मिलेगा। फिर अगला क्वेश्चन है, whether nomination facility is available for PPF. PPF में क्या हम नॉमिनी बना सकते हैं क्या? तो yes, you can define your nominee to one or more person. आप एक व्यक्ति या एक से अधिक व्यक्ति को भी नॉमिनी बना सकते हैं PPF account में, ठीक है। You can also define shares to each nominee, और आप ये तय कर सकते हैं एक से ज्यादा एक नॉमिनी है तो सौ परसेंट राशि उसी को मिलेगी, एक से ज्यादा नॉमिनी है तो उनका शेयर्स डिसाइड कर सकते हैं कि कितने परसेंट पैसा किसको दिया जाए PPF का, ठीक। In case death of account holder then the balance amount will be paid to his nominee or legal heir even before 15 years. यदि आपकी डेथ हो जाती है इस दौरान तो आपके PPF account में रखा गया सारा पैसा आपके नॉमिनी को दे दिया जाएगा, भले ही पंद्रह साल ना हुए हों, ठीक है। नॉमिनीज और legal heirs are not eligible to continue the account of the deceased. यदि जो अकाउंट होल्डर है, PPF account होल्डर है, उसकी डेथ हो जाती है तो उस अकाउंट को उसका नॉमिनी चालू नहीं रख सकता, उसे सारा का सारा पैसा क्लेम करना पड़ेगा। यही एक तरीका है, वो किसी और व्यक्ति के नाम पर जो जिसकी डेथ हो गई है उसके नाम पर वो अकाउंट नहीं चला सकता।
फिर आगे है loan facility on PPF. PPF में लोन भी मिलता है, देखिए कैसे मिलता है। फर्स्ट पॉइंट है इसका, loan can be taken after the expiry of 1 year from the end of the financial year in which the initial subscription was made, that is account open during 2010-11, loan can be taken in 2012-13। अगर आपने किसी साल अकाउंट खोला है पीपीएफ का तो उसके अगले साल से आप लोन ले सकते हैं। जैसे अगर आपने 2010-11 में अकाउंट खोला तो आप 2012-13 के सेशन में लोन ले सकते हैं, ठीक है। फिर है second point, loan can be taken before expiry of the 5 years from the end of the year. आप ध्यान दें, लोन की फैसिलिटी केवल 5 साल तक ही मिलती है। पीपीएफ अकाउंट खोलने के शुरुआती 5 साल तक ही लोन की फैसिलिटी मिलती है, उसके बाद लोन की फैसिलिटी बंद हो जाती है क्योंकि उसके बाद विड्रॉल की फैसिलिटी स्टार्ट हो जाती है, इसलिए, ठीक है। फिर अगला पॉइंट है, देखिए तीसरा नंबर का point, loan can be taken up to 25% of balance to his credit at the end of the second year immediately preceding the year in which loan is applied. जिस साल आपने लोन अप्लाई किया है उससे पिछले साल में जो आपके पास सेकंड ईयर में जो पैसा था उसका 25% लोन मिलेगा। जैसे देखिए, that is if loan taken during 2012-13, अगर आपने 2012-13 में लोन लेने वाले हैं तो किसका लोन मिलेगा? 2012-13 में आप लोन लेना चाहते हैं तो कब का लोन मिलेगा? 25% ऑफ बैलेंस क्रेडिट ऑन 31 मार्च 2011। पिछले साल 31 मार्च 2011 को आपके अकाउंट में कितना बैलेंस था उसका 25% आप लोन ले सकते हैं। कहने का मतलब जिस साल लोन लेना चाहते हैं उसके गत साल में कितना बैलेंस था उसका 25% आपको लोन मिलता है, ठीक। Fourth point, only one loan can be taken in financial year. आप एक फाइनेंशियल ईयर में केवल एक ही बार लोन ले सकते हैं, बार बार लोन नहीं ले सकते। Fifth point, second loan shall not be provided till first loan was not repaid. जब तक आप पहला लोन नहीं चुका देते तब तक आपको दूसरा लोन नहीं दिया जाता। एक साथ दो लोन नहीं ले सकते हैं, पहले पहला लोन चुकाओगे तब जाके आपको दूसरा लोन पीपीएफ पर मिलेगा। फिर अगला पॉइंट है 6 नंबर का, if loan repaid within 36 months of the loan taken, loan interest rate at 1% per annum shall be applicable. यदि आपने 36 महीने यानी कि 3 साल के भीतर जो लोन की राशि है वो चुका दी तो कितना ब्याज देना पड़ेगा आपको? 1%। कितना देना पड़ेगा? 1%। अगर 36 माह में आपने 3 साल में अगर लोन का रीपेमेंट कर दिया तो आपको कितना ब्याज देना पड़ेगा? मात्र 1%। कितना आसान है ना देखने में कि 1% पे ब्याज मिल रहा है, नहीं है।
अब देखो इसकी calculation. If loan repaid after 36 months of the loan, अभी इसकी चर्चा करूंगा मैं, देखना मेरे को इस पॉइंट की और चर्चा करने वाला हूं, पहले ये सेवंथ पॉइंट देख लेते हैं। If loan repaid after 36 month of the loan taken, loan interest rate at 6% per annum shall be applicable from the date of loan disbursement. और 3 साल के बाद अगर आपने लोन का रिपेमेंट किया तो आपको 6% सालाना ब्याज चुकाना पड़ेगा। छह, अगर 3 साल से पहले आपने लोन का रिपेमेंट किया तो 1% सालाना ब्याज लगेगा ppf में। और अगर आपने 3 साल के बाद 36 महीने के बाद अगर लोन का पेमेंट चुकाया तो आपको कितना ब्याज देना पड़ेगा सालाना, 6%। सर ये तो बहुत सस्ता मिल रहा है 1% 6% पे, हम क्यों नहीं यहीं से ले। अब देखो इसकी कैलकुलेशन क्या होती है। आठवां पॉइंट ये जो आपके लिए बना के लाए, but the actual loan cost shall be higher, that is PPF interest rate on your deposit plus the 1% और 6% interest that you pay on PPF loan. भैया ये जो लोन लोगे ना वो आपके ही पैसे में से दिया जाएगा। तो आपको ये दिख रहा है ना कि 1% पे मेरे को लोन मिल रहा है, अरे 1% तो वो प्लस जितना, जितनी राशि आपने निकलवा ली अपने ppf account से, मान लीजिए आपने 5 लाख का लोन ले लिया तो 5 लाख पर जो ब्याज मिलता है ना 7.1%, वो भी ब्याज नहीं मिलेगा, साथ में 1% और देना पड़ेगा। तो एक तरह से कितना हो गया, एक तरह से क्या हुआ, जितना ppf इंटरेस्ट रेट है प्लस उस पर 1% ये, और अगर आपने 3 साल से ज्यादा रखा तो 6% तो ये देना पड़ेगा, और साथ में ppf का जो नुकसान होगा इंटरेस्ट का वो, तो मान लीजिए अभी कितना चल रहा है PPF इंटरेस्ट रेट 7.1, तो 7.1 और ये 6, 7 और 6 13.1% आपको ब्याज चुकाना पड़ेगा अगर 36 महीने के बाद आप लोन की पेमेंट करते हो। तो ये जो 1% और 6% दिख रहा है ये इतना आसान नहीं है, ये सस्ता तो है, सस्ता तो है, जाहिर बात है मार्केट में हमको 15-15 20-20% हमको ब्याज देना पड़ता है, तो ये सस्ता तो है, लेकिन इतना सस्ता नहीं है कि जितना आप देख रहे हो कि 1% और 6%। इस 1% पे आप ppf की इंटरेस्ट रेट भी जोड़ लेना और इस 6% पे भी आप ppf की इंटरेस्ट रेट जोड़ लेना, उस रेट पर आपको एक्चुअल ब्याज देना पड़ेगा, ठीक है। अब फिर अगला है partial withdrawal facility on PPF। ये हमारा लोन का मामला खत्म। अब हम देखते हैं कि लोन अगर खत्म हो जाता है तो उसके बाद पार्शियल विड्रॉल की क्या फैसिलिटी है। तो देखिए number 1 point, a subscriber can take one withdrawal during a financial year after 5 years excluding year of account opening. जिस साल आपने अकाउंट खोला उसके 5 साल बाद तक तो आप क्या कर सकते हो, उसके 5 साल तक आप क्या कर सकते हो, लोन ले सकते हो। लेकिन जैसे ही आपके 5 साल खत्म होते हैं उसके बाद लोन की फैसिलिटी तो हो जाती है बंद, और उसके बाद दूसरी फैसिलिटी चालू हो जाती है, कौन सी, पार्शियल विड्रॉल की। और एक फाइनेंशियल ईयर में आप एक ही बार पार्शियल विड्रॉल कर सकते हैं। ppf में जितना अमाउंट रखा हुआ है उसका एक बार में विड्रॉल कर सकते हैं, पार्शियल विड्रॉल। कितना अभी हम देखेंगे, है ना। If account open during 2010-11, the withdrawal can be taken during और आफ्टर 2016-17। अब देखिए 2010-11 में अकाउंट खोला है तो आप 2016-17 में क्या कर सकते हो, पार्शियल विड्रॉल। क्यों? पांच जोड़ो, पांच प्लस एक जोड़ो, जिस साल अकाउंट खोला उसे तो काउंट करेंगे ही नहीं, उसके बाद पांच ईयर जोड़ो, तो 2010 में खोला, उसके बाद यानी कि छह जोड़ लो दस, 2010 में, तो छह, 2016 में आप खोलोगे, 11 में छह जोड़ लो 2017, यानी कि 2010-11 में अकाउंट खुला है आपका, तो 2016-17 में छह जोड़कर आपको ये कर सकते हो, उसके बाद आपको पार्शियल विड्रॉल मिलता है। ठीक, नंबर दो point, amount of withdrawal can be taken up to 50% of balance at the credit at the end of fourth preceding year और at the end of preceding year whichever is lower. ये ऐसे समझ में नहीं आएगा। 50% आप बैलेंस का क्या कर सकते हो, विड्रॉल कर सकते हो। अब इसको समझो, that is withdrawal can be taken in 2016-17 up to 50% of balance as on 31 मार्च 2013 और 31 मार्च 2016 which ever is lower. आप 2016-17 में आप वो लेना चाहते हो विड्रॉल, तो 31 मार्च 2016 को आपका कितना बैलेंस था और 31 मार्च 2013 को आपका कितना बैलेंस था, इन दोनों में से जो सबसे कम बैलेंस है उसका 50% आप क्या कर सकते हो, विड्रॉ। ध्यान देना, 2016-17 के सेशन में आप वो लेना चाहते हो विड्रॉल, तो 31 मार्च 2016 को कितना बैलेंस था और 31 मार्च 2013 को आपके अकाउंट में कितना बैलेंस था ppf का, इन दोनों में से जो सबसे कम होगा उसका 50% आप लोन वो विड्रॉल ले सकते हो। ठीक है, फिर आगे आते हैं discontinuation of PPF account. PPF account discontinue भी हो जाता है, तो देख लेते हैं क्या क्लोज है उसके। Number one, if in any financial year minimum deposit of rupees 500 is not made, the said PPF account shall become discontinued. यदि आपने हर साल मिनिमम 500 जमा कराने पड़ते हैं ppf account में, अगर वो जमा नहीं कराए तो क्या होगा, आपका अकाउंट ppf account क्या हो जाएगा, डिसकंटिन्यू हो जाएगा। ठीक है, सेकंड पॉइंट, लोन और withdrawal facility is not available on discontinued account. यदि आपका अकाउंट डिसकंटिन्यू हो गया है तो ना तो लोन की फैसिलिटी ले पाएंगे आप और ना ही आप विड्रॉल कुछ कर पाएंगे। ठीक है, तीसरा point, discontinued account can be review revived by the depositor before maturity of the account by deposit minimum subscription fee that is पांच सौ रुपए plus five hundred fifty rupees default fee for each defaulted year.
मिनिमम अकाउंट चलाने के लिए कितना पैसा चाहिए? पांच सौ रुपए। जितने साल आपने अपने अकाउंट में पैसा जमा नहीं कराया ppf में, उतने साल के हिसाब से पांच सौ रुपए प्लस पचास रुपए फाइन, ये दोनों मिलाकर जमा कर दो तो आपका जो डिसकंटिन्यू अकाउंट है वो क्या हो जाएगा, चालू हो जाएगा। मान लीजिए आपने पांच साल तक कोई पैसा जमा नहीं कराया ppf में, तो पांच साल के, एक साल के पांच सौ रुपए, तो पांच साल के कितने हो गए, पचम पच्चीस, ढाई हजार रुपए तो ये हो गए, प्लस पचास रुपए एक साल के, तो पांच साल के कितने हो गए, पचम पच्चीस, वही ढाई सौ रुपए ही हो गए। तो ढाई हजार प्लस ढाई सौ रुपए ये दोनों जमा कराओ, तब जाके आपका जो डिसकंटिन्यू अकाउंट है ppf का वो वापस से एक्टिव हो जाएगा। ठीक, फिर आगे देखते हैं premature closure of PPF account. अगर ppf account वैसे तो पंद्रह साल का है, उससे पहले पैसा निकाल नहीं सकते, लेकिन फिर भी आप पूरे अकाउंट को क्लोज करना चाहते हैं तो क्या है नियम देखिए। Number one, premature closure shall be allowed after five years from the end of the year in which the account was open, subject to following conditions. कम पांच साल से पहले तो आप इस अकाउंट को क्लोज कर ही नहीं सकते, चाहे से कोई भी परिस्थिति हो। पांच साल के बाद अगर आप क्लोज करना चाहते हैं, प्रीमेच्योर क्लोजर करना चाहते हैं ppf account का, तो ये नियम और शर्तें हैं। इन केस में आप ppf account को पांच साल बाद क्लोज कर सकते हो। Number A, in case of life threatening disease of account holder, spouse और डिपेंडेंट चिल्ड्रन। जिसने अकाउंट खोला है ppf का, उससे कोई बीमारी हो गई या उसके स्पाउस को हो गई या उसके डिपेंडेंट चिल्ड्रन को अगर कोई बीमारी हो गई है, लाइफ थ्रेटनिंग है, तो वो ppf account को बंद कर सकता है। पहला केस। दूसरा case B, in case of higher education of account holder और डिपेंडेंट चिल्ड्रन। यदि जिसके नाम पर ppf account है वो हायर एजुकेशन में जाना चाहता है, उसके लिए फीस की जरूरत है, बच्चे के लिए फीस की जरूरत है, तो भी अकाउंट क्लोज किया जा सकता है। C point, in case of change of resident status of account holder became NRI. यदि कोई पहले व्यक्ति ने अकाउंट खोल रखा था ppf का, अब वो विदेश में जाके रहने लग गया है और अपना अकाउंट बंद करना चाहता है, तो भी वो अकाउंट बंद कर सकता है, एनआरआई अकाउंट बंद कर सकते हैं, ppf का कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, फिर आगे आते हैं प्रीमेच्योर क्लोजर का ही अगला point, second point, at the time of premature closure one percent interest shall be deducted from the date of account opening, date of extension as the case may be. अगर आपने बीच में अपना अकाउंट बंद किया तो जितना ब्याज मिला है उसका एक परसेंट आपसे काट लिया जाएगा। समझ रहे हैं भाई? मान लीजिए सेवन पॉइंट वन परसेंट के हिसाब से आपको ppf पर ब्याज दिया जा रहा है और आपने प्रीमेच्योर क्लोजर किया तो सेवन पॉइंट वन की बजाय आपको कितना ब्याज दिया जाएगा? केवल और केवल सिक्स पॉइंट वन परसेंट के हिसाब से ब्याज मिलेगा, एक परसेंट आपका काट लिया जाएगा ब्याज, चाहे से आप एक्सटेंशन करें या नॉर्मल अकाउंट चलाएं, दोनों ही केस में। फिर है पॉइंट नंबर तीन, account can be closed on above conditions by submitting prescribed form form along with passbook at concern post office और बैंक। और आपको अकाउंट क्लोज करने के लिए अपने ppf account की पासबुक लेके जानी पड़ेगी जहां पर भी आपने अकाउंट खुलवा रखा है।
फिर अगला पॉइंट है extension of PPF account by NRI. ये नए नियम आए हैं, वो भी देख लीजिए। एनआरआई अपना अकाउंट को एक्सटेंड कर सकता है क्या, तो देख लीजिए। For NRI PPF accounts that are active and opened under the Public Provident Fund Scheme PPF 1968 where Form H did not explicitly inquire about the account holder's residency status. The account holder, Indian citizen who became an NRI during the currency of the account, will receive a post office saving account POSA rate of interest until September 30, 2024. After that date, aforementioned account will earn no interest. Simple सी बात है, अगर कोई व्यक्ति पहले इंडियन का, इंडियन था, उसने पीपीएफ अकाउंट खोला, कोई दिक्कत नहीं है, उसे पीपीएफ का ब्याज मिलता रहा। जैसे ही वो एनआरआई बना, उसे अपना अकाउंट बंद कर देना चाहिए था। क्यों? क्योंकि 30 सितंबर 2024 के बाद से उसे किसी भी प्रकार का कोई ब्याज नहीं मिलेगा। इवन जो सामान्य ब्याज होता है ना, वो भी नहीं मिलेगा। देखो, after that that aforementioned account will earn no interest, किसी भी प्रकार का उसे कोई ब्याज नहीं मिलेगा। 30 सितंबर 2024 तक जो भी एनआरआई है वो अपने सभी अकाउंट बंद कर दें पीपीएफ के, क्योंकि उसके बाद उन्हें कोई ब्याज नहीं दिया जाएगा। ठीक है, फिर अगला है transfer of PPF account. PPF account transfer भी होता है। अब देखिए, you can transfer your PPF account to another branch of the bank, post office, switch from bank to post office और switch from post office to a bank. आप क्या कर सकते हैं, पीपीएफ अकाउंट को आप एक, एक ही बैंक की एक शाखा से दूसरी शाखा में भी ट्रांसफर कर सकते हैं, या पीपीएफ अकाउंट को आप बैंक से पोस्ट ऑफिस में भी ट्रांसफर कर सकते हैं, या आप पीपीएफ अकाउंट को पोस्ट ऑफिस से बैंक में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। यानी कि इसे जैसे चाहे वैसे ट्रांसफर किया जा सकता है पीपीएफ अकाउंट को। इसके लिए आपको बैंक जाना पड़ेगा या पोस्ट ऑफिस जाना पड़ेगा जहां आपका अकाउंट है, और वहां एप्लीकेशन देनी पड़ेगी और वो आपका अकाउंट ट्रांसफर हो जाएगा। ठीक, फिर अगला पॉइंट है, पीपीएफ में एक साथ एक ही दिन में 1,50,000 रुपए जमा कर सकते हैं क्या? इसका आंसर है यस। मान लीजिए आपने अप्रैल में भी कोई पैसा जमा नहीं कराया, मई में, सितंबर में का नहीं जमा कराया, और आपने अचानक से नवंबर में आपके पास कहीं से पैसा आया और आपने एक साथ 1.5 लाख रुपए आप उसको जमा करा सकते हो पीपीएफ अकाउंट। ये पॉसिबल है कि किसी महीने में एक ही दिन में आप एक साथ 1.5 लाख रुपए जमा करा सकते हैं। आप 1 अप्रैल को भी 1.5 लाख रुपए जमा करा सकते हैं क्या? हाँ, जमा करा सकते हैं। ठीक है, लेकिन 1 अप्रैल को आपने एक बार 1.5 लाख रुपए जमा करा, करा दिया तो अगला पैसा जो है एक साल में, एक फाइनेंशियल ईयर में आप ध्यान रखना 1.5 लाख रुपए तक ही जमा करा सकते हो। यदि आपने अप्रैल में ही 1.5 लाख रुपए जमा करा दिया तो फिर आप किसी भी महीने में कोई रुपया जमा नहीं करा सकते, क्योंकि जो आपकी लिमिट थी 1.5 लाख की वो कंप्लीट हो गई। ठीक है ना।
फिर उसके बाद आता है अगला, PPF में हर महीने पचास रुपए जमा कर सकते हैं क्या? हाँ कर सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है। आप पचास रुपए हर महीने जमा कराओ, कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास कम सेविंग्स है, आप कम पैसा भी जमा करा सकते हो धीरे धीरे करके, ये पॉसिबल है। पचास रुपए कराओ, सौ रुपए कराओ, पांच सौ रुपए कराओ, कितने भी कराओ, लेकिन पूरे साल भर का जो मिनिमम पेमेंट है वो पांच सौ रुपए जरूर होना चाहिए ताकि अकाउंट आपका PPF का चालू रहे, ये ध्यान रखना। फिर आगे है, PPF में हर महीने अलग अलग राशि जमा कर सकते हैं क्या? हाँ ये पॉसिबल है। मान लीजिए मैंने अप्रैल में पचास रुपए जमा कराए, फिर मई में पांच सौ रुपए जमा कराए, जून में पांच हजार, जुलाई में एक लाख दस हजार जमा करा दिए, अगस्त में मैंने पचास हजार जमा करा दिए, सितंबर में मैंने पचास रुपए, फिर ऐसे करके मैंने जमा कराया। लेकिन ध्यान रखना, कम से कम पांच सौ रुपए और मैक्सिमम आप डेढ़ लाख रुपए ही जमा करा सकते हैं एक फाइनेंशियल ईयर में, एक अप्रैल से इकतीस मार्च के दौरान। इससे ज्यादा भी जमा नहीं करा सकते डेढ़ लाख से, और पांच सौ रुपए से कम जमा कराओगे तो आपका अकाउंट बंद हो जाएगा। ये था PPF का मेगा वीडियो, और जैसा कि मैंने दावा किया था कि गारंटी है गूगल का सबसे बेस्ट PPF वीडियो, मुझे नहीं लगता इतने सारे क्वेश्चंस किसी अन्य वीडियो में कवर किए गए होंगे। अगर चैनल अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल पर किसी वीडियो को आप ढूंढना चाहते हैं तो उसको कैसे ढूंढेंगे? आप youtube.com पे जाके Information Technology Centre टाइप करें। जैसे ही ये टाइप करेंगे आपके पास इस तरह से ये चैनल खुलकर आ जाएंगे। ठीक है, ये मेरे चैनल का लोगो है। आप यहाँ क्लिक कर सकते हैं या नाम पर क्लिक कर सकते हैं, कहीं पर भी क्लिक करें। जैसे मैंने क्लिक किया तो ये मेरा चैनल खुल जाएगा। और यहाँ आ जाना है प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में। आपको प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में अगर नीचे की साइड में आएंगे ना तो ये आपको मल्टीपल प्लेलिस्ट मिलेगी। आप मोबाइल में यूज करें या कंप्यूटर में, दोनों ही जगह पहले क्रिएटेड प्लेलिस्ट आती है, फिर उसके बाद मल्टीपल प्लेलिस्ट आती है। तो नेशनल पेंशन स्कीम के लिए इस प्लेलिस्ट पर क्लिक करना है। इसमें 97 वीडियोज हैं, आप देख सकते हैं। शेयर मार्केट अगर आपको सीखना हो तो इस प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे, व्यू प्लेलिस्ट, तो यहाँ 36 वीडियो है। इन्वेस्टमेंट से संबंधित जितने भी वीडियो अगर देखना चाहते हैं तो ये फाइनेंशियल सॉल्यूशंस है, इसकी प्लेलिस्ट आप चेक करें, यहाँ 29 वीडियोस हैं ऑलरेडी अभी। और टेक्निकल सॉल्यूशंस चाहते हैं, कंप्यूटर और मोबाइल की कोई प्रॉब्लम हो तो आप इस प्लेलिस्ट को क्लिक करें। कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, बेसिक जानकारी चाहते हैं तो आप इस प्लेलिस्ट को क्लिक करें। फिर और नीचे जाएंगे आप अपने मोबाइल में या कंप्यूटर में, इधर दाईं तरफ जाएंगे क्लिक करके तो आपको एसबीआई की समस्त स्कीम्स की जानकारी मिलेगी इस प्लेलिस्ट में। पोस्ट ऑफिस की कोई भी स्कीम आपको इस प्लेलिस्ट में देखने को मिलेगी। Gold investment, sovereign gold bond, जितनी भी गोल्ड की इन्वेस्टमेंट की स्कीम्स है वो सारी इसमें देखने को मिलेगी। सीसीएस एनपीएस रूल्स के लिए अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, आप इसको देख सकते हैं। क्रिप्टो करेंसी की भी प्लेलिस्ट है। और इसके अलावा आप देखेंगे तो पब्लिक प्रोविडेंट फंड की स्कीम है, कंप्लीट सीरीज है।
FD, RD, fix deposit और ये जो रिकरिंग डिपॉजिट होती है उससे संबंधित कंप्लीट प्लेलिस्ट है। एम एस एक्सेल अगर आप सीखना चाहते हैं तो M S Excel master series है मेरे पास, ग्रेचुइटी के लिए ग्रेचुइटी की सीरीज है। तो ये तो हो गई प्लेलिस्ट जिसमें आप मोबाइल और कंप्यूटर दोनों में देख सकते हैं। लेकिन अगर आपको वीडियो सर्च करना हो कोई पर्टिकुलर की प्लेलिस्ट से नहीं, कोई वीडियो सर्च करना हो तो कैसे करेंगे आप? आप कंप्यूटर में ये वीडियो वाले सेक्शन पे क्लिक करना और अब आपको क्या करना है, ये सर्च वाला बटन है, इस सर्च वाले बटन पर क्लिक करना। और अब आप अगर शेयर बाजार से संबंधित कोई वीडियो चाहते हैं तो यहाँ केवल इतना सा टाइप करें शेयर और सर्च करें, तो यहाँ शेयर से संबंधित, शेयर मार्केट से संबंधित सारे वीडियो दिखाई देंगे। शेयर मार्केट के लिए सबसे बेस्ट वीडियो है मनी कंट्रोल कैसे यूज करें, है ना, ये आप जरूर देख लेना। तो यहाँ बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे आपको। फिर है अगर नेशनल पेंशन स्कीम के बारे में आप जानना चाहते हैं तो एनपीएस लिख दे, तो एनपीएस लिखेंगे तो देखिए एनपीएस के ऊपर बहुत सारे वीडियो है, बहुत सारे, मतलब गूगल के सबसे ज्यादा वीडियो मेरे ही चैनल पर है। फिर है ग्रेचुइटी अगर जानना चाहते हैं तो आप ग्रेचुइटी के बारे में लिख दें, ठीक है, ये ग्रेचुइटी मैंने लिखी और सर्च किया तो देखिए ग्रेचुइटी से संबंधित जितने भी टॉपिक्स हैं वो सारे कवर हो जाएंगे। फिर अगर आपको पब्लिक प्रोविडेंट फंड देखना हो कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड के वीडियो कौन कौन से हैं सर के पास, तो PPF लिखें और सर्च करें तो ये PPF के सारे वीडियो दिखाई देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आपको SBI State Bank of India की कोई स्कीम्स के वीडियो देखने हो तो यहाँ एसबीआई लिखें और सर्च करें, यहाँ एसबीआई से संबंधित समस्त वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। फिर अगर आपको पोस्ट गोल्ड की स्कीम्स जाननी हो कि गोल्ड इन्वेस्ट, गोल्ड में कैसे इन्वेस्ट करें और कौन कौन सी स्कीम्स है, तो गोल्ड लिखें और गोल्ड पे क्लिक करें तो आपको सारी गोल्ड की स्कीम्स यहाँ देखने को मिल जाएंगी। फिर अगर आपको पोस्ट ऑफिस की कोई स्कीम देखनी है कि पोस्ट ऑफिस से संबंधित कोई स्कीम हो जो आप देखना चाहते हो तो आप पोस्ट लिखें और सर्च करें तो आपको यहाँ दिख जाएगा पोस्ट ऑफिस की सारी स्कीम्स है। जितने भी इंश्योरेंस प्लान है पोस्ट ऑफिस के वो सारे मैंने यहाँ दे दिए हैं। फिर उसके बाद है एफडी, अगर आप जानना चाहते हो फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम्स कौन कौन सी है, सर के पास कौन सी वीडियो है, तो एफडी लिखें और एफडी के जितने भी वीडियो हैं, जितने भी इंटरेस्ट रेट है अलग अलग बैंक्स की, वो सारी आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगी। और फिर अगर आप एमएस एक्सेल सीखना चाहते हैं तो यहाँ एक्सेल लिखें, यहाँ केवल आपको क्या लिखना है, एक्सेल लिखना है और एक्सेल लिख के क्लिक कर देना है तो आपको यहाँ एमएस एक्सेल के भी वीडियो देखने को मिल जाएंगे। और इसके अलावा भी अगर आपको कोई भी योजना जाननी हो, जैसे सुकन्या समृद्धि योजना, सुकन्या समृद्धि, सुकन्या जाननी है मेरे को मान लो, तो मैं यहाँ सुकन्या लिख देता हूँ, ठीक है, तो यहाँ मेरे को वीडियो देखने को मिल जाएगा सुकन्या समृद्धि योजना। तो जो भी योजना या जो भी आपके मन में हो कि मुझे इस चीज से संबंधित कोई टॉपिक सर के चैनल पर है, तो आप यहाँ वो टॉपिक लिख दें, आपको उससे संबंधित वीडियो मिल जाएगा जहां तक संभावना है। अगर चैनल अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर करें।